हेलो दोस्तों, sarfraj techware की यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मेरा नाम है सरफराज और पिछली वीडियो में जैसे कि हमने डिस्कस किया था कि आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं email आईडी के फीचर्स के बारे में। पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि email आईडी क्या होता है और email आईडी कैसे क्रिएट किया जाता है। अगर आपने वो वीडियो मिस कर दिया है या फिर आप उस वीडियो को देखना चाहते हो तो ऊपर आई बटन में क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हो या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उस वीडियो का लिंक मैंने दे रखा है, आप जाके उसको चेकआउट कर सकते हो। तो आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं email आईडी के फीचर्स के बारे में और वो ऑप्शंस, उन ऑप्शंस के बारे में आप जानेंगे जो आपको email आईडी में मिलता है, बेसिकली जिसका ज़्यादातर इस्तेमाल लोग नहीं करते हैं। तो कुछ बेसिक ओवरव्यू हम आज देखने वाले हैं आपके email आईडी के बारे में कि email में कौन-कौन से फीचर्स आपको प्रोवाइड किए जाते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने email आईडी में लॉगिन होना होगा। इसके लिए आप गूगल का जो एप्लीकेशन है इसमें टैप कर लीजिए और जो आपका जीमेल का एप्लीकेशन आपको यहाँ पर दिख रहा होगा उसमें आप टैप कर लीजिए। टैप करने के बाद में ऊपर राइट साइड में आपको टॉप में एक प्रोफाइल का ऑप्शन दिख रहा होगा, इसमें आपको टैप करना है और यहाँ पर टैप करके आप नया अकाउंट भी ऐड कर सकते हो जैसे कि हमने पिछले वीडियो में देखा था, और दूसरे किसी अकाउंट में आपको स्विच करना है तो आप उस अकाउंट में टैप करके डायरेक्टली उसमें स्विच कर सकते हैं। फिलहाल मैं जिस अकाउंट में यहाँ पर लॉगिन हूँ उसी में आपको शो कर देता हूँ कि आपके जीमेल आईडी में या फिर जीमेल अकाउंट में आपको कौन-कौन से फीचर्स मिल जाते हैं। तो आप लेफ्ट साइड में टॉप में एक हैमबर्गर आइकॉन देख रहे होंगे, इसमें आपको टैप करना है। टैप करने के बाद आप देख सकते हो सबसे पहला जो ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पर, ये आपकी एक्टिविटी को बताता है कि आप एक्टिव हैं या फिर आपने उसको शेड्यूल कर रखा है कि कुछ देर के बाद आप एक्टिव आएंगे। तो यहाँ पर साइड में आपको जो एरो दिख रहा है, इस एरो में जैसा आप टैप करेंगे तो ऑटोमेटिक, जब तक ये ऑटोमेटिक में सिलेक्शन होगा तो आप यहाँ पर जब भी लॉगिन करेंगे तो सामने वाले को हमेशा एक्टिविटी आपको एक्टिव ही दिखाएगा। जैसे कि आप अगर डू नॉट डिस्टर्ब में टैप करते हैं तो यहाँ पर आपको शेड्यूल करना होगा कि आप कितने देर के लिए नोटिफिकेशंस को म्यूट करना चाहते हैं। बेसिकली ये आपके नोटिफिकेशन को म्यूट कर देता है, लेकिन आप एक्टिव ही रहते हैं। बैक कर लेते हैं और बैक करने के बाद यहाँ पर जो और एक ऑप्शन दिया हुआ है इसके बारे में बात करते हैं। देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन दिया हुआ है सेट एज अवे। अगर आप इंटरनेट से कनेक्टेड नहीं है तो उस समय अगर आपके email स्टेटस को कोई देखना चाहता हो तो वहां पर वो अवे दिखाएगा, या कि आप देख सकते हो यहाँ पर एक्टिव है तो यहाँ पर ग्रीन सिग्नल दिखा रहा है। अगर आप नेट को डिस्कनेक्ट कर देंगे तो यहाँ पर ये व्हाइट या फिर ऑरेंज सिग्नल दिखाने लगेगा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है ऑल इन बॉक्सेस। जैसा कि आप टेक्स्ट मैसेज को यूज करते हो वहां पर आपको एक इनबॉक्स का फोल्डर मिलता है जिसके अंदर आपके वो सारे मैसेजेस होते हैं जो आप रिसीव कर चुके हो। तो आपके email में कौन-कौन से मैसेजेस आए हैं वो सारे मैसेजेस आपको यहाँ पर इनबॉक्स में मिलते हैं। अब इनबॉक्स जो है डिफॉल्ट बाय डिफॉल्ट गूगल ने तीन अलग-अलग टाइप्स में डिवाइड करके रखा हुआ है। पहला है प्राइमरी, दूसरा है सोशल और तीसरा है प्रमोशन। अब इन तीनों मेल्स को अगर आप एक साल देखना चाहते हो कि कौन-कौन से मेल्स इन तीनों में डिवाइड करके रखा है गूगल ने, तो आप ऑल इन बॉक्सेस में टैप कर दोगे तो यहाँ पर आपके सारे email आ जाएंगे जो आपके इनबॉक्स में होंगे। अगर आप उसको अलग-अलग करके रखना चाहते हैं तो आप प्राइमरी में टैप करोगे तो प्राइमरी में वो सारे ईमेल्स आपको दिख जाएंगे जो आपके प्राइमरी मेल्स होंगे। उसके अलावा सेकंड ऑप्शन सोशल का है, तो अगर आपने इस जीमेल आईडी से किसी फेसबुक अकाउंट को क्रिएट करके रखा है या फिर यूट्यूब के अकाउंट को क्रिएट करके रखा है या फिर किसी भी अलग सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म में इस email आईडी का अगर आप यूज कर रहे हैं तो उसके जितने भी ईमेल्स होंगे वो आपको सोशल के टैब में दिख जाएंगे। इसके अलावा जो तीसरा ऑप्शन दिया है आपको प्रमोशंस का, तो जितने भी एडवर्टाइजमेंट से रिलेटेड जो भी ईमेल्स होंगे वो आपको प्रमोशंस के अंदर दिखाई देंगे। ठीक है, आगे अगर बढ़ते हैं तो यहाँ पर देखो ऑल लेबल्स लिखा हुआ है। यहाँ पर अगर आपने किसी email को स्टार मार्क करके रखा हुआ है तो स्टार्ड में आप जैसे ही टैप करेंगे तो सारे email आपको दिख जाएंगे जिनमें स्टार मार्क किया हुआ है। अगर आप किसी email को स्टार मार्क करके रखना चाहते हैं तो मैं आपको शो कर देता हूँ कैसे करते हैं। सपोज ये एक email है, आप देख रहे हो इतने सारे ईमेल्स मेरे को आए हुए हैं। यहाँ पर से अगर सपोज मैं ये सेकंड वाला जो यूट्यूब क्रिएटर्स का एक email आया हुआ है इसमें मैं स्टार मार्क करके रखना चाहता हूँ, तो आप राइट साइड में देख सकते हो एक स्टार का ऑप्शन दिख रहा है, इसमें मैं टैप कर देता हूँ। अब ये स्टार मार्क हो चुका है। अब जैसे जैसे नए email आते जाएंगे तो ये email नीचे चला जाएगा और इस email को मेरे को अगर ढूंढना हो एक ही बार में तो मैं यहाँ ऊपर हैमबर्गर आइकॉन में टैप करूंगा, उसके बाद यहाँ स्टार्ट में टैप कर लूंगा। टैप करते ही जिस email को मैंने स्टार मार्क करके रखा हुआ है वो मेरे सामने आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं फिर से, आप देखो स्टार के बाद में स्नूज्ड करके ऑप्शन दिया हुआ है। स्नूज्ड में जैसे आप जाओगे, किसी email को अगर आप स्नूज करके रखना चाहते हो, स्नूज का मतलब होता है कि अगर आप किसी email को कुछ देर के लिए रोक के रखना चाहते हो ताकि वो आपको उस समय आपको मिल जाए जब आप लेना चाहते हो, तो वहां से भी आप, आपको सेम जाना होगा, किसी भी email में आपको जाना है और email में जाने के बाद आप देख रहे हो ऊपर राइट साइड में तीन डॉट का आपको आइकॉन मिल रहा है, इस आइकॉन में आपको टैप कर लेना है। टैप करने के बाद यहाँ पर आपको सेकंड ऑप्शन मिल जाता है स्नूज का, स्नूज में आपको टैप करना है। टैप करने के बाद आप यहाँ टाइम सेलेक्ट कर सकते हो कि वो email कितने देर के लिए स्नूज हो जाए, यानी कि आपको वो email कब रिसीव हो, कब आपको टॉप में वो email दिखाने लगे। तो यहाँ पर कुछ ऑप्शंस गूगल की तरफ से पहले ही आपको मिल जाता है। इसके अलावा अगर आप अपना खुद का कोई टाइम सेलेक्ट करना चाहते हो तो पिक डेट एंड टाइम में आप सेलेक्ट करके यहाँ से डेट और टाइम सेलेक्ट कर सकते हो। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला जो ऑप्शन दिया हुआ है वो है इंपॉर्टेंट। इस इंपॉर्टेंट में अगर आप यहाँ से कोई भी आपका जो email है उसको आपको लगता है कि वो बहुत इंपॉर्टेंट है तो आप उसको मार्किंग देके रख सकते हो। सपोज ये एक email है गूगल मैप्स टाइमलाइन का, अगर मैं समझता हूँ कि ये मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और मैं इसको एक इंपॉर्टेंट मार्क देना चाहता हूँ तो ऊपर राइट साइड में जो तीन डॉट का आइकॉन दिया हुआ है इसमें मैं टैप करूंगा और यहाँ पर आपको मिल जाएगा, देखो एक मार्क not important का ऑप्शन दिखा रहा है। अगर मैंने इसको पहले से ही इंपॉर्टेंट मार्क करके रखा है तो इसको मैं not mark not important को यहाँ पर सेलेक्ट कर सकता हूँ, लेकिन अगर मैंने इसको इंपॉर्टेंट नहीं सेलेक्ट किया होता तो यहाँ पर मार्क इंपॉर्टेंट का ऑप्शन आता। ठीक है, देखिए पहले मैं इसको मार्क not important में टैप कर लेता हूँ।
अब ये नॉट इंपॉर्टेंट है मेरे लिए। अब मैं इसको चाहता हूँ कि ये email जो है मेरे लिए इंपॉर्टेंट हो जाए, तो मैं फिर से यहाँ पर जाऊंगा, टैप करूंगा। आप देख रहे हो यहाँ पर मार्क इंपॉर्टेंट का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पर मैं मार्क इंपॉर्टेंट कर लेता हूँ। अब अगर आप बैक करके वहां पर उसी ऑप्शन में जाओगे और इंपॉर्टेंट में टैप करोगे तो यहाँ पर आपको वो सारे मेल्स मिल जाएंगे जो आपके लिए इंपॉर्टेंट होंगे। देखिए ऊपर में टाइटल भी दिखा रहा है इंपॉर्टेंट। इसके आगे बढ़ते हैं, आगे में आप देख रहे हो सेंट का ऑप्शन दिया हुआ है। सेंट के फोल्डर में वो सारे ईमेल्स होते हैं जो आपने किसी को सेंड किया होगा। उसके बाद का ऑप्शन है शेड्यूल का। अगर आपने किसी email को शेड्यूल करके रखा हुआ है, सपोज किसी का बर्थडे है, आप उसको विश करना चाहते हो और आप चाहते हो कि रात को एग्जैक्ट 12 बजे उसको email मिल जाए और आपने वो email शाम को 5-6 बजे लिखा हुआ है, तो यहाँ पर जाके आप शेड्यूल में आप जब email क्रिएट करेंगे, कंपोज करेंगे तो शेड्यूल कर सकते हैं। तो वो सारे शेड्यूल ऑप्शन आपको यहाँ पर email दिखा देगा कि आपने कौन-कौन से email को शेड्यूल करके रखा है किस किस टाइम के लिए। आगे बढ़ते हैं, इसमें इसके बाद आउटबॉक्स का ऑप्शन दिया हुआ है। सपोज आपने किसी को कोई email भेज दिया और वो email सामने वाले को रिसीव नहीं हुआ है, तो वो email यहाँ पर आपको आउटबॉक्स में दिखेगा। कई बार ऐसा होता है कि email आईडी या email एड्रेस डालते हुए कुछ मिस्टेक्स हो जाते हैं, स्पेलिंग मिस्टेक हो गया या फिर डोमेन नेम गलत हो गया, तो वो email डिलीवर नहीं होता है सामने वाले को, और डिलीवर जब नहीं होगा तो वो सारे email आपको आउटबॉक्स में शो करेगा। नेक्स्ट जो ऑप्शन दिया हुआ है ड्राफ्ट्स का। अगर आप कोई email टाइप कर रहे हो और उसको आप अधूरे में छोड़ देते हो और चाहते हो कि बाद में उस email को आप कंप्लीट करो, तो वहां से आप जब आप कंपोज कर रहे हो तो, तो ऑटोमेटिकली वो email जो है सेव होता रहता है जब तक कि आप उसको सेंड नहीं करते हो। और अगर आप सेंड करने से पहले ही उसको छोड़ देते हो तो वो email आपको यहाँ पर ड्राफ्ट के ऑप्शन में देखने के लिए मिल जाता है। नेक्स्ट ऑप्शन जो दिया हुआ है ये है ऑल ईमेल्स का। जैसे कि मैंने आपको बताया इनबॉक्स में जो, अ, इनबॉक्स के जितने ईमेल्स थे वो तीन अलग-अलग कैटेगरी में डिवाइडेड थे। आप वहां पर ऊपर में देख सकते हो वो था प्राइमरी, सोशल, प्रमोशंस। इन सारे मेल्स को अगर आप एक साथ देखना चाहते हो तो ऑल मेल्स में आप टैप करोगे तो सारे के सारे ईमेल्स आपके सामने आ जाएंगे। नेक्स्ट ऑप्शन दिया हुआ है स्पैम का। कुछ स्पैम ईमेल्स गूगल अपने आप से अलग करके आपको स्पैम के फोल्डर में दिखा देता है। ऐसे ईमेल्स जो एडवर्टाइजमेंट से भरे होते हैं या फिर गूगल को डाउट होता है कि इसमें कोई स्पाईवेयर छुपा हुआ है या फिर किसी तरह का वायरस है, तो उसको गूगल जो है स्पैम के फोल्डर में रख देता है। या फिर कोई ऐसा email जो किसी ने कई बार कई लोगों को फॉरवर्ड किया हो एक ही टाइम पे, तो वो सारे ईमेल्स स्पैम में आते हैं। ऐसे ईमेल्स को चेक करने के लिए आप स्पैम में जाके उसको देख सकते हैं। नेक्स्ट जो ऑप्शन दिया हुआ है आपको वो ट्रैश का। ट्रैश में आपके डिलीट किए हुए email को गूगल सेव करके रखता है। अगर आपसे गलती से कोई email डिलीट हो गया और आप उसको रिकवर करना चाहते हो तो ट्रैश फोल्डर में जाके यहाँ पर सपोज जैसे कि ये email है, अगर मैं इसको रिकवर करना चाहता हूँ तो इसको मैं सिंपली टैप करूंगा, ऊपर राइट साइड में तीन डॉट का जो आइकॉन दिख रहा है यहाँ पर जाके मैं इसको मूव टू के ऑप्शन में जाके प्राइमरी, सोशल या प्रमोशंस के, अ, कैटेगरी में कहीं पर भी मैं उसको वापस सेंड कर सकता हूँ। बैक चलते हैं, पीछे देखते हैं। इसके अलावा अगर आप देखोगे तो आपको यहाँ पर कुछ गूगल के ऐप्स भी मिल जाते हैं, जैसे कि कैलेंडर और कॉन्टैक्ट्स। अगर इनको आपको यूज़ करना है तो इन एप्लीकेशंस को आपको डाउनलोड करना होगा। इसके लिए मैं आपके लिए अलग से वीडियो बना दूंगा कि गूगल कैलेंडर और गूगल कॉन्टैक्ट्स को कैसे यूज़ करते हैं। उसके बाद का ऑप्शन है सेटिंग्स। सेटिंग्स के लिए भी मैं आपके लिए अलग से वीडियो बना दूंगा, क्योंकि इसमें बहुत सारे ऑप्शंस दिए हुए हैं। यहाँ पर आपके जितने भी email आईडी आपके स्मार्टफोन में आपने फीड करके रखा होगा, वो email आईडी आपको यहाँ पर शो हो जाएगा। उनमें अलग-अलग जाके आप सेटिंग्स कर सकते हो। यहाँ पर एक जनरल सेटिंग दिया हुआ है, तो जनरल सेटिंग में भी बहुत सारे ऑप्शंस है, इसको जाके आप अलग-अलग देख सकते हो। इन सब के लिए मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा। इसी सीरीज में बहुत सारे वीडियोस आएंगे जिसमें मैं आपको जीमेल से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस बना, बताता रहूंगा। ऐसे ही सपोज ये पहला अकाउंट है मेरा, इसमें अगर मैं टैप कर लेता हूँ तो इस अकाउंट से रिलेटेड जितने भी सेटिंग्स होंगे वो सेटिंग्स मैं यहाँ पर कर सकता हूँ। इसके अलावा अब आप देख रहे हो नीचे में कुछ ऑप्शंस मेरे को मिल रहे हैं मेल के। तो जैसे ही मेल में मैं यहाँ पर टैप करके रखा हूँ, बाय डिफॉल्ट यहाँ पर मेल पे ही टैप किया हुआ रहता है, सेलेक्ट किया हुआ रहता है। तो यहाँ पर जो आपके प्राइमरी फोल्डर में जितने भी ईमेल्स होंगे या इनबॉक्स के जितने भी ईमेल्स होंगे वो आपको यहाँ पर शो करता रहेगा। इसके बाद अगर चैट का ऑप्शन देखोगे तो अगर आप किसी के साथ चैटिंग करना चाहते हो उसको इन्वाइट करके यहाँ पर आप चैट कर सकते हो। चैट में आपको टैप करना है। चैट में टैप करने के बाद आपको यहाँ पर न्यू चैट का ऑप्शन मिल जाता है। न्यू चैट में जैसे ही आप टैप करोगे तो आप एक रूम क्रिएट कर सकते हो, या फिर ऑलरेडी अगर आपके साथ कोई कनेक्टेड है तो आप उसको सर्च करके उसको चैट के लिए इनवाइट कर सकते हो और उनके साथ चैटिंग कर सकते हो। सेम चीज है अगर आप कोई ग्रुप में किसी के साथ चैटिंग कर सक-, करना चाहते हो, कोई बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं सपोज और आप एक टीचर हो या फिर आप स्टूडेंट्स हो और आपस में कुछ ग्रुप स्टडी करना चाहते हो तो एक रूम आप क्रिएट कर सकते हो। रूम में आपको टैप करना है। रूम में टैप करने के बाद न्यू रूम में आपको टैप करना है। एक क्रिएट रूम का ऑप्शन मिल जाता है। क्रिएट रूम में आपको टैप करना है, यहाँ पर नाम टाइप करना है। उसके बाद नेक्स्ट करना है तो आपको एक लिंक मिल जाएगा। उस लिंक को आपको सारे फ्रेंड्स को शेयर करना है। सारे के सारे फ्रेंड्स उस रूम में आके एक दूसरे से चैट करके डिस्कशन कर सकते हैं। इन सब चीज के लिए मैं आपके लिए एक अलग से वीडियो बना दूंगा। आगे देखते हैं, रूम के बाद में यहाँ पर एक मीट का ऑप्शन दिया हुआ है। ये मीट का ऑप्शन जो है जनरली एक मीटिंग, किसी भी तरह का वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग अगर आप करना चाहते हो एक ग्रुप में तो उसके लिए आप इस्तेमाल कर सकते हो। गूगल मीट कैसे यूज करते हैं और उसका क्या-क्या फायदा है ये मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में या इसके लिए मैं अलग से एक वीडियो आपके लिए बना दूंगा। आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा अगर आप किसी को email करना चाहते हैं कि email कैसे कर सकते हैं, अगर आप ये जानना चाहते हो तो यहाँ पर देखिए आपको एक ऑप्शन मिल रहा है, हाईलाइट किया हुआ है कंपोज। इस कंपोज के ऑप्शन में आपको टैप करना है। टैप करने के बाद में आपका email आईडी फ्रॉम में आ जाएगा, जो आपका email एड्रेस होगा। जिस किसी को भी आप email करना चाहते हैं उनका email एड्रेस आपको यहाँ पर टू में डालना होगा। उसके बाद में जो भी सब्जेक्ट होगा आपको सब्जेक्ट लिखना है कि किस बारे में आप वो email उनको कर रहे हैं या email लिख रहे हैं। यहाँ पर आपको email को कंपोज करना है, जो भी मैसेज आप टाइप करना चाहते हैं, जो मैसेज सामने वाले को भेजना चाहते हैं, वो सारा का सारा मैसेज आप यहाँ पर टाइप कर सकते हैं। टाइप करने के बाद इन केस अगर आप कोई photo या वीडियो सामने वाले को भेजना चाहते हो email आईडी के ज़रिए, तो यहाँ पर आप देखो ऊपर में अटैचमेंट का ऑप्शन दिया हुआ है, इसमें आपको टैप करना है। टैप करने के बाद आपके सामने दो ऑप्शन आता है, अटैच फाइल या इंसर्ट फ्रॉम ड्राइव। आप अपने गूगल ड्राइव से भी यहाँ पर फाइल को इंसर्ट कर सकते हो, यानी कि अटैच कर सकते हो, या फिर आपके Mobile फ़ोन में भी अगर कोई photo या वीडियो है तो उसको भी अटैच करके भेज सकते हो। याद रखिए जो भी photo या वीडियो आप email के जरिए भेजना चाहते हो वो 25 MB से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर अटैच फाइल में मैं टैप कर लेता हूँ। टैप करने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस मिल रहे हैं मेरे को। मैं अपने स्मार्टफोन से भी कर सकता हूँ, गूगल ड्राइव से भी कर सकता हूँ। फिलहाल मैं गैलरी में चले जाता हूँ और गैलरी से कोई भी एक photo जैसे अगर मेरे को किसी को सेंड करना होगा तो यहाँ से मैं कोई भी एक photo, सपोज ये photo मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ और ये photo सेलेक्ट करने के बाद में ये यहाँ पर अटैच हो चुका है। अटैच करने के बाद में सेंड का जो ऑप्शन दिख रहा है आपको, अटैच के फाइल के बाजू में सेंड का ऑप्शन दिख रहा है, उस सेंड के फाइल ऑप्शन में आपको टैप करना है, ये email आपका चला जाएगा। इसके अलावा email सेंड करने के लिए, कंपोज करने के लिए और भी बहुत सारे ऑप्शन हैं जो थ्री डॉट आइकॉन में आपको दिख रहे होंगे। आप email को शेड्यूल कर सकते हो, कॉन्टैक्ट नंबर को आप अपने Mobile के कॉन्टैक्ट से ऐड कर सकते हो। अगर आप इस email को कॉन्फिडेंशियल मोड में डालोगे तो आप इसको कॉन्फिडेंशियली किसी को भी, किसी साथ भी शेयर कर सकते हो और उसमें एक एक्सपायरी टाइम डाल सकते हो कि कितने समय के बाद में ये email एक्सपायर हो जाए। अगर आप चाहते हो कि email ड्राफ्ट में सेव हो जाए तो आप थोड़ी देर आप यहाँ पर टाइप करोगे तो यहाँ पर ड्राफ्ट सेव, सेव का जो ऑप्शन है ये हाईलाइट हो जाएगा, आप सेव कर सकते हो। इनकेस आपको लगता है कि आपको अभी email नहीं करना है तो यहाँ डिस्कार्ड का ऑप्शन दिया हुआ है, डिस्कार्ड में जैसे ही आप टैप करोगे तो ये email यहाँ से हट जाएगा। आप फिर एक फ्रेश email भेजने के लिए आप कंपोज में टैप करके फिर से email कर सकते हो। उसके बाद जो ऑप्शन दिया हुआ है सेटिंग्स का, तो सेटिंग्स में फिर से आप वहीं पर पहुंच जाओगे जिस ऑप्शन के बारे में मैं अलग से एक वीडियो आपके लिए बनाने वाला हूँ। ठीक है, फिलहाल मैं इस email को डिस्कार्ड कर देता हूँ। तो ये कुछ ओवरव्यूज थे email आईडी से रिलेटेड जो आपके email अकाउंट पर रहते हैं, और ये सिर्फ जीमेल में ही नहीं है, इसके अलावा अगर आप कोई दूसरा email आईडी भी यूज करते हैं, चाहे वो हॉटमेल हो, याहू मेल हो, रेडिफ मेल हो, तो उन सब जगह भी आपको सिमिलर ऑप्शंस देखने के लिए मिल जाते हैं। दोस्तों आई होप email आईडी की सीरीज में ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।